मुख्यमंत्री शामुहिक विवाय योजना के तहत बेटी की करवाई थी 2021 में साधी आज तक अनुदान के लिए लगा रहा ओफिटों के चक्कर नौस्कार आप देख रहे हैं जन्मंच खबर उसी नगर जनपत के विकास खंड नेबुआ नोरंग्या के ग्राम सबाब बंदू छप्रानिवासी नंदाल परसाद पुत्र जत्तर परसाद ने मुख्यमंत्री शामुहिक विवाय योजना के तहत अपनी पुत्री की साधी 14 नौमबर 2021 को खड़ा बलाक में हुए साभ मुख विकास खंड नेबुआ नोरंग्या, भिनोट कुमार ने दो बार चेक काट कर दिया और दो नो बार चेक अब तक उससे ब्यक्तिगत खाते का चेक दे दिया गया जो की बैंक में डालने पर बाउंस कर गया। फर्यादी ने बताया कि जिसने इस चेक को जारी किया था उसके खाते में प्रयाप्ध धन ना होने की वज़े से धंदासी नहीं भज़वाई। अब मुख्य मंत्री की मातो कांची योजना सामोईग विवाग जिसके तहत गरीब बालिकाओं की साधी करवाई जाती है और परिवार कुल्ट के लोगों को एक आर्थिक मद्दत मुहिया करवाई जाती है उस पर एक साल से अधिकारी कुंडली मारे बैठे हैं। फर्यादी अलग अलग विवागों के चक्कर काटका कर परिशान है आई ये सुनते हैं फर्यादी ने इस पूरे प्रकरण के बारे में क्या आज जानकारे दे टीम जन्मंच खबर के लिए कुशिरेगर से हाजरांसारी की रिपोर्ट पोर्ट काट्डा ब्लाक में अब लगा खड़ा था नेबुव नरुए कि हम हैं लेकिन वहां हुआ था खड़ा ब्लाक में अधार नहीं मिला तो दिखा रहें प्रेशार के हाँ तू चेक दिया है वो समाज कर लार के जो अधिकारिया वह अपना निजी चेक दिया और हमसे लिखव गया है एक चर्व दो हजार बाइस को अब दो बार चेक बाउंस हुआ है उनके खातेम प्रेसा ही नहीं है आपको 35,000 रुपे नहीं मिला तो क्या आपने अकांट नंबर नहीं दिया था दिया था आपने पूछा नहीं कि आसा क्यों हुआ कि नहीं पूछा तो काया कि ठीक ह पर बाउंस हुआ है दो बार भीजा गया है बहुत से जाना मिलक बिनोद कुमार किस पोष्ट पर है वह आ है उनकराम बीकार सची है समाज कर ल्यान पर है कि अ कि अ कि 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 कि